हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम बायोलॉजी के कुछ एमसीक्यू लेकर आए हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स में लाइफ साइंस स्ट्रीम से रिलेटेड डिफरेंट एग्ज़ाम में आए हैं। हम देखेंगे क्वेश्चंस की डेप्थ भी काफ़ी ज़्यादा है तथा डाइवर्सिटी भी है और हमें इससे आइडिया भी मिलेगा कि इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हमें कितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए। हमने ट्वेल्थ में जितना पढ़ा है उससे हमें कितना और एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए। चलिए डिस्कस कर लेते हैं कुछ questions. Question number one, choose the incorrect about mitochondria. First option है हैज़ ईटीएस राइबोसोम, सेकंड है नेकेड सर्कुलर डीएनए, थर्ड है ETS on the inner mitochondrial membrane and D is power house of the cell. अब आप सब जानते हो कि माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहते हैं, ये करेक्ट है। ETS on the inner mitochondrial membrane, mitochondria की इनर मेम्ब्रेन पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है, ये भी सही है। फिर नेकेड सर्कुलर डीएनए, माइटोकॉन्ड्रिया के पास अपना नेकेड सर्कुलर डीएनए भी होता है, ये भी हम जानते हैं। ऑप्शन ए है हैज़ ईटीएस राइबोसोम। अब इस ऑप्शन को चेक करने के लिए हम थोड़ा माइटोकॉन्ड्रिया की और सेल की ज़रा इवोल्यूशनरी हिस्ट्री की बात कर लेते हैं। जो एंसेस्ट्रल सेल वो प्रोकैरियोट थी, वो यूकैरियोट कैसे बनी? By the infolding of the plasma membrane. और जो एंसेस्ट्रल सेल थी या प्रिमिटिव सेल थी वो यूकैरियोटिक सेल थी, वो एनारोबिक थी। वो एरोबिक सेल में कैसे कन्वर्ट हुई? उसने क्या करा, उसने जो एरोबिक बैक्टीरियम थे उसको एनगल्फ कर लिया। अब इस यूकैरियोटिक एनारोबिक सेल में और एरोबिक बैक्टीरिया में एक सिम्बियोसिस शुरू हो गया और इस सिम्बियोसिस को हमने, हम एंडोसिम्बियोसिस कहते हैं। एरोबिक बैक्टीरिया ने ऑक्सीडेशन किया फूड का और एनर्जी प्रोवाइड करी यूकैरियोटिक सेल को, और यूकैरियोटिक सेल ने बैक्टीरिया को प्रोटेक्शन दिया। अब हम जानते हैं कि बैक्टीरिया क्या होता है, वो सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं और यही एरोबिक बैक्टीरिया माइटोकॉन्ड्रिया में कन्वर्ट हो गए, तो इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया के पास आज भी सेवेंटी एस राइबोसोम है। और, और जो साइनो बैक्टीरियम थे उन्होंने क्लोरोप्लास्ट में कन्वर्ट हुए, तो जो क्लोरोप्लास्ट हैं उनके पास भी सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं, तो इसी को हम कहते हैं endosymbio symbiont theory of mitochondrial evolution. इस थ्योरी से हमें पता चलता है जो माइटोकॉन्ड्रिया हैं they have the seventy S ribosome. ठीक, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो हमारा आंसर है। ये गलत ऑप्शन है, mitochondria has seventy S ribosome, mitochondria don't have eighty S ribosome. चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Question number two, where does glycosylation of protein occurs. अब हमारे पास ऑप्शन है endoplasmic reticulum, lysosome, mitochondria and chloroplast. अब हमें पहले ये जानना पड़ेगा कि प्रोटीन का ग्लाइकोसाइलेशन होता क्या है। प्रोटीन पर कार्बोहाइड्रेट के जुड़ने को ही प्रोटीन का ग्लाइकोसाइलेशन कहते हैं। अब देखिए जैसे कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे कुछ प्रोटीन लगी हुई है, उसके बाहर पेरिफेरल प्रोटीन भी है और कुछ इंट्रिंसिक प्रोटीन भी है, उनके ऊपर कार्बोहाइड्रेट की चेन्स लगे हुए हैं। अब प्रोटीन के ऊपर कार्बोहाइड्रेट्स की चेन क्यों लगते हैं, इनका क्या आ, काम है? ये प्रोटीन को एक तो स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, प्रोटीन की प्रॉपर फोल्डिंग फोल्डिंग में हेल्प करते हैं, प्रोटीन जब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में फोल्ड होती है तो उसमें हेल्प करते हैं, साथ के साथ ये सेल सेल एडहेशन में भी काम करते हैं और they also serve as a antigen, वो सेल के ऊपर जो एंटीजन होते हैं उनकी तरह भी रोल प्ले करते हैं। तो अब हम देखते हैं कि इनका प्रोटीन की फोल्डिंग में प्रॉपर इनका काम है। अब प्रोटीन की फोल्डिंग किसमें होती है, प्रोटीन प्रॉपर कहाँ बनती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में क्या होता है, प्रोटीन की चेन बनती है एंड वहीं पर इसकी फोल्डिंग भी होती है। तो अब फोल्डिंग में इनका रोल है तो इसका मतलब क्या है, इनका प्रोटीन का ग्लाइकोसाइलेशन भी वहीं होता है क्योंकि ये प्रोटीन की फोल्डिंग में हेल्प करता है। तो हमारे पास जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही आंसर है। जो ग्लाइकोसाइलेशन है ये एंटीजन में भी सर्व करता है, जैसे कि हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि ये आरबीसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इसके ऊपर जो है हमारे एबीओ ब्लड ग्रुप के एंटीजन लगे हुए हैं। ठीक है, तो ये आ, उसके एंटीजन की तरह भी सर्व करता है ग्लाइकोसाइलेशन और कार्बोहाइड्रेट की चेन है। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Question number three, synthesis of lipid is regulated by S E R, R E R, ribosome and lysosome. अब हमने देखा अभी लास्ट क्वेश्चन में कि जो आर ई आर है उसका काम तो प्रोटीन के सिंथेसिस करना है। राइबोसोम क्या है, प्रोटीन की फैक्ट्री है, तो प्रोटीन की इनका भी क्या है, प्रोटीन की सिंथेसिस से से रिलेटेड है। लाइसोसोम हम जानते हैं they have the hydrolytic enzymes और ये क्या करते हैं, ये सोसाइटल बैग कहलाते हैं। एस ई आर क्या है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये लिपिड के सिंथेसिस करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। जो एस ई आर का काम है वो लिपिड की सिंथेसिस से रिलेटेड है। अच्छा, which of the following statement is not correct. इसमें हमारे पास चार ऑप्शन है। Lysosome have numerous hydrolytic enzyme, lysosome के पास हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है कि लाइसोसोम के पास हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं जिससे कि वो हाइड्रोलिसिस का काम करता है और वो जो भी वेस्ट मटेरियल होते हैं उनको डाइजेस्ट करने का काम करता है। सेल के वेस्ट मटेरियल होते हैं या फिर साइटो सेल के पास जो बाहर से उनके पास एंडोसाइटिक वेसिकल्स लेकर के आती हैं उसको डाइजेस्ट करने का काम करते हैं। Option number B, the hydrolytic enzyme of the lysosome are active under acidic pH, ये भी सही है। जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं वो एसिडिक पीएच पे ही एक्टिव होते हैं। Lysosome are membrane bound structure, ये भी हमें पता है कि लाइसोसोम मेम्ब्रेन से बाउंड स्ट्रक्चर होते हैं, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल हैं ये। Option number D, lysosome are formed by the process of packaging in the endoplasmic reticulum. अब लाइसोसोम की पैकेजिंग कहाँ पर होती है, कहाँ से बनते, कैसे बनते हैं? By the packaging in the endoplasmic reticulum. अब हम इस ऑप्शन को देख लेते हैं। हम देखते हैं कि प्रोटीन की, अगर आप इस डायग्राम को देखो तो आपको पता चलेगा कि आप जानते हो कि प्रोटीन की सिंथेसिस होती है ई आर में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, और जो लाइसोसोमल एंजाइम है they are also protein and they are formed in the E R and then it is transported to the Golgi apparatus. Golgi apparatus को ट्रांसपोर्ट कर दिए जाते हैं। गोल्गी अपरेटस इन्हें पैक करके, इनकी प्रोसेसिंग करके, इनको पैक करके लाइसोसोम के फॉर्म में इनको बाहर भेजता है। तो लाइसोसोम की पैकेजिंग कहाँ हो रही है? गोल्गी अपरेटस में। फिर ये लाइसोसोम क्या करते हैं, they work as a suicidal bag. और तो इसकी पैकेजिंग कहाँ हो रही है? इसकी पैकेजिंग गोल्गी अपरेटस में होती है, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट का पाथ ही ये है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्गी अपरेटस, गोल्गी अपरेटस, लाइसोसोम। तो हमारे पास जो ऑप्शन नंबर डी है वो गलत ऑप्शन है, it is not a correct. इसमें लिखा है जो पैकेजिंग है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होती है, नहीं, पैकेजिंग गोल्गी अपरेटस में होती है। तो जो ऑप्शन नंबर डी है वो इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number four, albuminous seed are found in pea, groundnut and castor. हम जानते हैं पी डाइकोटिलिडनस है, ग्राउंडनट भी डाइकोटिलिडनस है, और ये दोनों ही नॉन एल्ब्यूमिनस सीड हैं, क्योंकि इनके पास जो है एंडोस्पर्म पूरी तरीके से खर्च हो जाता है, एंडोस्पर्म रिजर्व एंडोस्पर्म नहीं रहता है। कैस्टर डाइकॉट है, लेकिन ये एक्सेप्शनल केस है, इसके पास रेजिडुअल एंडोस्पर्म बचा हुआ रहता है, इसके पास एंडोस्पर्म रहता है। तो इसमें ये एल्ब्यूमिन, कैस्टर एल्ब्यूमिनस है, लेकिन पी और ग्राउंडनट जो है नॉन एल्ब्यूमिनस सीड है। अब हम ऑप्शन नंबर बी को चेक कर लेते हैं। उसमें कैस्टर तो एल्ब्यूमिनस है, सनफ्लावर जो है वो नॉन एल्ब्यूमिनस है क्योंकि ये डाइकॉट है और इसमें एंडोस्पर्म नहीं होता है। बार्ले एल्ब्यूमिनस है, इसमें एंडोस्पर्म होता है क्योंकि ये मोनोकॉट है। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया, इसमें सनफ्लावर सही नहीं है। अच्छा, अब ऑप्शन नंबर सी की बात कर लेते हैं, वीट, बार्ले एंड कैस्टर। अब वीट तो मोनोकॉट है, इसके पास एंडोस्पर्म होता है, बार्ले भी मोनोकॉट है, इसके पास एंडोस्पर्म होता है, कैस्टर डाइकॉट है लेकिन इसके पास एंडोस्पर्म होता है, जैसे कि हमने अभी ऑप्शन नंबर ए को डिस्कस करते समय डिस्कस किया था। तो इस क्वेश्चन का ये आंसर सही है, सी आंसर सही है। तीनों एग्जाम्पल ऐसे हैं जो कि एल्ब्यूमिनस सीड है।
ऑप्शन नंबर फोर में पी और ग्राउंडनट के पास एंडोस्पर्म नहीं होता है। अच्छा, और question number five, uric acid forms in body by, uric acid body में बनता है कैसे? By phospholipid, by glucose, by purine and pyrimidine. अब हम अगर हमें थोड़ा सा भी यूरिक एसिड का स्ट्रक्चर याद हो तो हम कहते हैं ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है एंड और ये आ, एक नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट है, तो इसके पास नाइट्रोजन होता है, ठीक है। तो आप देखते हैं फॉस्फोलिपिड में तो नाइट्रोजन का मतलब नहीं, इसमें तो फॉस्फोरस है लिपिड, इसके नाम से ही मैं बता रही हूँ, तो इसकी ये तो इससे तो बन नहीं सकता। फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल है ग्लूकोज, ग्लूकोज में भी हम जानते हैं नाइट्रोजन नहीं होता है। अब एग्जाम्पल आते हैं हमारे पास प्यूरिन और पिरिमिडिन। अब आपको थोड़ा सा भी डीएनए का स्ट्रक्चर अगर याद हो, आपने प्यूरिन का स्ट्रक्चर पढ़ा हो, तो हम देखते हैं कि पिरिमिडिन जो है सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होता है पिरिमिडिन का, और प्यूरिन का डबल रिंग स्ट्रक्चर होता है। अगर अब आप देखिए इसमें देखिए तो इसमें ग्वानिन और एडेनिन दोनों दिए हुए हैं, इनका डबल रिंग, इसमें डबल रिंग है और यूरिक एसिड में भी डबल रिंग है, और दोनों ये भी नाइट्रोजनस बेस है, ये भी नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है। तो ग्वानिन और एडेनिन से यूरिक एसिड बनता है सेल में, है ना। जब इनका डीएमिनेशन होता है तो इनसे यूरिक एसिड बनता है, और इसमें हमारे पास जो ऑप्शन सही है वो सी हमारे पास ऑप्शन है। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आएंगे। Thank you.